हेलो एवरीवन, तो देखिए आज हम बात करते हैं टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस के ऊपर, ठीक है। तो हमारे पास जो टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है ना, ये हमारे पास दो टाइप का होता है। एक तो हमारे पास होता है positive temperature coefficient of resistance और दूसरा हमारे पास होता है negative temperature coefficient of resistance. तो ये जो हमारे पास positive temperature coefficient of resistance होता है, ये हमारे पास क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है कि अगर हमारे पास टेम्परेचर इंक्रीज करता है तो रेजिस्टेंस भी इंक्रीज करेगा, रेजिस्टेंस भी हमारे पास क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। और अगर टेम्परेचर डिक्रीज करेगा यानी कम, कम होगा अगर टेम्परेचर, तो रेजिस्टेंस भी हमारे पास कम होगा। ये होता है मतलब किसका, temperature, positive temperature coefficient of resistance. और ये किस, किस में होता है हमारे पास, ये मेटल्स में होता है। मेटल्स का क्या होता है, positive temperature coefficient of resistance होता है। कहने का मतलब क्या है कि अगर मेटल्स में या फिर हमारे कंडक्टर्स में यानी टेम्परेचर अगर उसमें इंक्रीज करेगा तो रेजिस्टेंस भी हमारे पास क्या करता है, इंक्रीज करता है, ठीक है। Let us suppose कि ये हमारे पास एक कॉपर का पीस है और इस कॉपर के पीस में क्या होंगे, बहुत सारी तादाद में इलेक्ट्रॉन्स होंगे और ये इस तरीके से आगे फ्लो करते होंगे, ठीक है ना, इस तरीके से आगे फ्लो कर रहे होंगे एक डायरेक्शन में, जिसके चलते हमें क्या मिलती है, एक करंट मिलती है, ठीक है। तो अब अंदर से मान लीजिए कि अभी जो इस, अ, कंडक्टर का जो टेम्परेचर है वो मान लीजिए कि 25 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। मान लीजिए कि इसका 25 डिग्री सेल्सियस इसका टेम्परेचर है। तो इस समय जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन होंगे वो आपस में इस तरीके से टकरा टकरा कर आगे बढ़ रहे होंगे, ठीक है। तो इनके टकराने की एक वेलोसिटी होगी इस टेम्परेचर पर, ठीक है, एक वेलोसिटी होगी इनकी। लेकिन जैसे ही हमारे पास मान लीजिए कि टेम्परेचर बढ़कर 40 डिग्री सेल्सियस हो गया, टेम्परेचर जब बढ़ गया तो यहाँ पर जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, उनकी वेलोसिटी या फिर आपस में इनकी जो टकराने की वेलोसिटी होती है ना, ये और तेज़ हो जाती है। इसको मैं आपको इस तरीके से समझाता हूँ। मान लीजिए कि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के साथ अंदर कंडक्टर में एक सेकेंड में टकरा रहा था। अब क्या होगा कि एक सेकेंड में तो ये एक ही बार टकरा रहा था ना इलेक्ट्रॉन के साथ, लेकिन अब क्या होगा, मान लीजिए एक सेकेंड जैसे ही हमारे पास टेम्परेचर इंक्रीज करेगा तो एक सेकेंड में मान लीजिए कि ये चार बार एक दूसरे के साथ टकरा रहा है, कोलाइड कर रहा है, ठीक है। तो इसके टकराने से क्या हो जाता है कि अंदर में अन-, इलेक्ट्रॉन्स को एक तरह से उसकी वेलोसिटी में कमी आ जाती है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि उसको और ज़्यादा टाइम लगेगा आगे बढ़ने में, ठीक है ना, और ज़्यादा उसको टाइम लगेगा, समय लगेगा आगे बढ़ने में। कहने का मतलब क्या है कि भाई रेजिस्टेंस जो है बढ़ जाता है टेम्परेचर के बढ़ने से। और ये किस में होता है हमारे पास, ये मेटल्स में होता है। क्या होता है मेटल्स का, positive temperature coefficient of resistance होता है। और ये हमारे पास जो हमारे पास सेमीकंडक्टर्स होते हैं, सेमीकंडक्टर और इंसुलेटर के केस में क्या होता है, इंसुलेटर के केस में क्या होता है कि हमारे पास जो इनका जो टेम्परेचर होता है, मतलब negative temperature coefficient of resistance इनका होता है। कहने का मतलब क्या है कि अगर सेमीकंडक्टर्स में टेम्परेचर अगर इंक्रीज करता है तो इसका रेजिस्टेंस जो है वो डिक्रीज करता है, यानी negative temperature coefficient of resistance होता है। ठीक है, अब इस टेम्परेचर कोफिशिएंट को हम अल्फा के साथ डिनोट करते हैं, या फिर इसका जो सिंबल होता है वो क्या होता है, अल्फा होता है। ठीक है, तो इसका formula हम देख लेते हैं। टेम्परेचर कोफिशिएंट का जो formula हमारे पास होता है वो क्या होता है, change in resistance, change in resistance by change in temperature, change in temperature upon, एक और अपान, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं कि रेजिस्टेंस को कंसिडर करते हैं, resistance of the base temperature. Base temperature पे जो हमारे पास रेजिस्टेंस होगा ना, resistance of the base temperature, इसी को हम कंसिडर करते हैं। ठीक है, तो चेंज इन रेजिस्टेंस यानी रेजिस्टेंस में हमारे पास चेंज कैसे होगा, देखिए यहाँ पर मैं आपको इस तरीके से समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर हमारे पास एक टेम्परेचर था 25 डिग्री सेल्सियस, तो 25 डिग्री सेल्सियस पर हमारे पास जो रेजिस्टेंस होगा उसकी कुछ वैल्यू होगी। ठीक है, तो मान लीजिए कि यहाँ पर हमारे पास जो रेजिस्टेंस था, जो बेस हमारे पास रेजिस्टेंस था, उसकी वैल्यू हम मान लेते हैं यहाँ पर आर वन, और यहाँ पर जो मतलब टेम्परेचर को मान लेते हैं, हमारे पास जो बेस टेम्परेचर है उसको हम मान लेते हैं थीटा वन डिग्री सेल्सियस। ठीक है, उस समय हमारे पास जो यहाँ पर रेजिस्टेंस होगा, रेजिस्टेंस की वैल्यू हम मान लेते हैं आर वन। क्या मान लेते हैं, आर वन मान लेते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर जैसे ही हमारे पास टेम्परेचर चेंज होता है, मान लीजिए दूसरा टेम्परेचर हमारे पास है थीटा टू डिग्री सेल्सियस, तो इस वाले टेम्परेचर पर हमारे पास जो रेजिस्टेंस की वैल्यू होगी वो कुछ और होगी, क्योंकि मेटल्स में क्या होता है कि भाई टेम्परेचर के वेरी करने से रेजिस्टेंस वेरी करता है। अब मान लीजिए कि थीटा टू डिग्री सेल्सियस पर हमारे पास जो रेजिस्टेंस की वैल्यू है वो क्या है, are to है। तो अगर हम इस रेजिस्टेंस में चेंज देखें कि भाई कितना चेंज आया, चेंज इन रेजिस्टेंस अगर हम देखें तो क्या आ जाएगा हमारे पास, बड़े में से छोटे को माइनस करेंगे, यानी R two minus R one. ठीक है ना, तो इसी तरीके से हम चेंज इन रेजिस्टेंस की जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, R two minus R one लिख सकते हैं बाय चेंज इन टेम्परेचर। तो टेम्परेचर में कितना चेंज आया वो हम कैसे निकाल सकते हैं, देखिए थीटा टू हमारे पास सेकंड टेम्परेचर है, दूसरा टेम्परेचर है, और थीटा वन हमारे पास जो पहला टेम्परेचर है, बेस टेम्परेचर है। तो अगर इनके बीच में हमें देखना होगा चेंज कितना आया, तो हम क्या करेंगे, theta two degree Celsius minus theta one degree Celsius, मतलब माइनस करेंगे, बड़े में से छोटा को माइनस करते हैं, तो theta two minus theta one, ठीक है। तो ये हमारे पास, ये हमारे पास टेम्परेचर आ गया, चेंज इन टेम्परेचर आ गया, और इसके अपान में हमारे पास क्या है कि resistance of the base temperature consider. जो बेस टेम्परेचर है हमारे पास, बेस टेम्परेचर क्या है हमारे पास, तो ये थीटा वन डिग्री सेल्सियस। तो इस समय जो हमारे पास रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस कितना होगा, आर वन, तो इसको हमने कंसिडर करना है, इसको लेकर हमने चलना है, यानी आर वन। तो यहाँ पर इसको हम अल्फा वन मान लेते हैं, ठीक है, अल्फा वन यानी टेम्परेचर कोफिशिएंट, ठीक है, इसको हम अल्फा वन मानकर चलते हैं। तो अल्फा वन बराबर क्या आ गया, are to, यानी रेजिस्टेंस, दू-, दूसरा रेजिस्टेंस माइनस पहला resistance, base resistance divided by ये हमारे पास चेंज इन टेम्परेचर, मतलब change in resistance minus change in temperature, और इसके अपान में क्या है हमारे पास कि बेस टेम्परेचर पर जो रेजिस्टेंस यानी आर वन है, उसको हमने कंसिडर करना है। अब देखिए जब हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे इस तरीके से, alpha one into R one हो जाएगा, और इस साइड में हमारे पास बचेगा R two minus R one, यानी कि change in resistance divided by change in temperature, यानी कि theta two degree Celsius minus theta one degree Celsius. अब यहाँ पर देखिए इसको हम और अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, alpha one R one into theta two minus theta one, theta two, यहाँ पर देखिए alpha one into R one, इसको हम फिर से इसके साथ क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, alpha one R one into theta two minus theta one, ठीक है। और इस साइड में हमारे पास बचेगा R two minus R one, यानी चेंज इन रेजिस्टेंस। अब यहाँ पर देखिए कि इस are to को हम एक साइड रखते हैं, यानी रेजिस्टेंस अगर हमें निकालना है, are to हमने निकालना है, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, are to एक साइड में हमारे पास हो जाएगा, और इस आर वन यहाँ पर दूसरे साइड में क्या बचेगा, R one plus alpha one R one into theta two minus theta two, minus theta one, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए are to बराबर हो जाएगा, यहाँ पर भी आर वन है, यहाँ पर भी आर वन है, तो इसको हम कॉमन करते हैं, तो R one into one plus alpha one हमारे पास अंदर बचेगा into theta two minus theta one, इस तरीके से। तो ये हमारे पास क्या हो गया, ये हमारे पास एक फिर से हमारे पास एक formula हो गया, मतलब नए टेम्परेचर पर हमारे पास एक और रेजिस्टेंस हमें निकल गया are to, जो हमारे पास क्या है R one into one plus alpha one theta two minus theta one, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास जो है ये are to की वैल्यू निकल गई, रेजिस्टेंस की वैल्यू एक तरह से एक नए टेम्परेचर पर हमें मिल गई, ठीक है। अब हम देखते हैं टेम्परेचर कोफिशिएंट का जो यूनिट होता है वो क्या होता है। तो यूनिट हम किस तरीके से निकालेंगे, यूनिट हम निकालेंगे यहाँ पर इस फॉर्मूले से। यहाँ पर देखिए ये जो हमने यहाँ पर लिखा है ना R two minus R one divided by theta two minus theta one और divided by base base temperature पर जो हमें रेजिस्टेंस को कंसिडर किया, ठीक है। यहाँ पर देखिए R two minus R one क्या है हमारे, मतलब ये ऊपर रेजिस्टेंस है ना, अगर are to में से आर वन आप माइनस करोगे तो भी हमारे पास क्या बचेगा, यहाँ पर रेजिस्टेंस ही बचेगा। और रेजिस्टेंस को हम किस में लेते हैं, ओहम में लेते हैं, divided by theta two minus theta one, यानी टेम्परेचर में से टेम्परेचर को अगर माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा, टेम्परेचर ही आ जाएगा। और टेम्परेचर को हम किस में लेते हैं, डिग्री सेल्सियस में लेते हैं, डिवाइडेड बाय ये जो हमारे पास आर वन है ये क्या हमारे पास है, रेजिस्टेंस है, तो रेजिस्टेंस को भी हम किस में लेते हैं, ओहम में लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए इसके नीचे कुछ नहीं है तो मतलब एक, एक है इस तरीके से है ना, एक छुपा है, अगर इसके नीचे कुछ नहीं है तो मतलब एक छुपा है, तो ये एक जब ऊपर चला जाएगा तो इसके साथ मल्टीप्लाई में आ जाएगा। देखिए ओहम मल्टीप्लाई बाय वन और डिवाइड में क्या हो जाएगा, ये जो ओहम है इसके साथ मल्टीप्लाई में आ जाएगा, यानी degree Celsius multiply by ohm. अब यहाँ पर ये ओहम और ये ओहम कैंसिल होके हमारे पास जो यूनिट आ गया वो क्या आ गया, पर डिग्री सेल्सियस, पर डिग्री सेल्सियस हमारे पास क्या आ गया, UnitOfTemperatureCoefficient आ गया। सो I hope friend कि आपको ये क्लियर हो चुका होगा। So thank you very much.